गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का जो हमारा रिवीजन का टॉपिक है, वो मैकेनिकल डिजाइन ऑफ लाइंस में जो हम लोग सैग पढ़ रहे थे, उसी सैग का कुछ जो है कि इम्पोर्टेंट डेफिनेशन है, उसी से रिलेटेड उसके बारे में हम लोग देखेंगे। देखिए, जो हमारा पहला डेफिनेशन है, वो है क्या चीज़? अंतिम भंजन प्रतिबल, यानी अल्टीमेट ब्रेकिंग स्ट्रेस। इसका क्या मतलब होता है? तो देखिए, इसका मतलब यह होता है कि वह अधिकतम प्रतिबल जिस पर कोई कार्यवस्तु भंजित हो जाए या फिर हम कहें तो उस पर टूटकर गिर जाए, उसको हम क्या कहेंगे? अंतिम भंजन प्रतिबल कहेंगे। ठीक है, क्या है? वे अधिकतम प्रतिबल जिन पर कोई कार्य वस्तु या फिर जॉब भंजित हो जाए या फिर टूट कर गिर जाए, उसको हम अंतिम भंजन प्रतिबल कहते हैं। ठीक, इसको जो है कि हम उच्चतम प्रतिबल, अधिकतम प्रतिबल, शिखर प्रतिबल, चरम प्रतिबल, इन सब नामों से जानते हैं। ठीक है, यानी अगर हम बात करें अंतिम भंजन प्रतिबल की तो क्या होगा? वह अधिकतम प्रतिबल जिस पर कोई कार्य वस्तु क्या हो जाए, भंजित हो जाए या फिर हम कहें तो टूट कर गिर जाए, उसको हम अंतिम भंजन प्रतिबल कहते हैं। इसको उच्चतम प्रतिबल, अधिकतम प्रतिबल, शिखर प्रतिबल, चरम प्रतिबल इत्यादि नामों से जाना जाता है। इसे हम जो है एफ यू या फिर एफ बी या फिर एफ सी से प्रदर्शित करते हैं और इसकी इकाई क्या है? केजी पर एम एम स्क्वायर। या फिर अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो जो अंतिम भंजन प्रतिबल होता है, अंतिम भंजन प्रतिबल भंजित बाह्य बल तथा अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का अनुपात होता है। जो अंतिम भंजन प्रतिबल होता है वह क्या होता है? भंजित बाह्य बल और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का अनुपात होता है। ठीक है, तो अंतिम भंजन प्रतिबल को हम एफ बी, एफ यू या एफ सी से डिनोट कर रहे थे, तो F B is equal to क्या हो जाएगा? अंतिम भंजित आ, मतलब भंजित बाह्य बल क्या होगा? इसको हमने कैपिटल एफ बी से डिनोट किया और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? ए, यानी F B is equal to अंतिम भंजन प्रतिबल इज इक्वल टू भंजित बाह्य बल अपॉन क्रॉस सेक्शनल एरिया और यूनिट किसका? के जी पर एम एम स्क्वायर। अब हम बात करते हैं जो हमारा दूसरा डेफिनेशन है वो है सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल। ठीक है, सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल यानी सेफ वर्किंग स्ट्रेस। इसका क्या मतलब होता है? वह सुरक्षापूर्ण प्रतिबल, ठीक है, वह सुरक्षापूर्ण प्रतिबल जिस पर कोई कार्यवस्तु अपना कार्य सफलतापूर्वक करती रहती है, उसे हम क्या कहेंगे? सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल।
और भंजन प्रतिबल क्या था? वो था कि अधिकतम प्रतिबल जिस पर कोई कार्य वस्तु टूट जाती है। और सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल क्या है? जैसा नाम से ही है, सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल यानी वह प्रतिबल जिस पर क्या हो जाए, कोई कार्य वस्तु अपना कार्य सफलतापूर्वक करती रहती है, उसे हम क्या कहेंगे? सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल कहते हैं। इसे जो है सुरक्षापूर्ण प्रतिबल, कार्यकारी प्रतिबल, इन सब नामों से क्या करते हैं? जानते हैं। इसको हम जो है प्रायः किस से डिनोट करते हैं? इसको डिनोट करते हैं एफ एस से या फिर एफ डब्ल्यू से। इसका भी जो यूनिट होता है वो कितना होता है? के जी पर एम एम स्क्वायर। ठीक, अगर हम बात करें दूसरे शब्दों में तो जो हमारा सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल है वो क्या होता है? सुरक्षित बाह्य बल। अगर यहाँ पे भंजित मतलब सुरक्ष वो था, क्या नाम है, अंतिम भंजन प्रतिबल था, तो यहाँ क्या था? भंजित बाह्य बल। और यहाँ पे सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल है तो ये क्या हो जाएगा? सुरक्षित बाह्य बल अपॉन क्या हो जाएगा? अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल। ठीक है, इसको हम डिनोट किससे कर रहे थे? एफ एस या एफ डब्ल्यू से। तो ये कितना हो जाएगा? एफ एस और F W is equal to capital F W upon A, जहाँ पर कैपिटल एफ डब्ल्यू क्या है? सुरक्षित बाह्य बल, और ए हमारा क्या है? अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। ठीक है, इसके बाद एक नया मतलब दूसरा डेफिनेशन है क्या चीज़? सुरक्षा गुणांक या अभयांक। ठीक है, जिसको हम किस क्या कहते हैं? Safety factor. Safety factor क्या होता है? तो सेफ्टी फैक्टर का मतलब है कि अंतिम भंजन प्रतिबल तथा सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल का जो अनुपात होता है उसे हम क्या कहेंगे? सुरक्षित मतलब सुरक्षा फैक्टर यानी सुर, सुरक्षा गुणक, ठीक है, या फिर सेफ्टी फैक्टर। अंतिम भंजन प्रतिबल क्या होता था? अंतिम भंजन प्रतिबल होता था कि वह अधिकतम प्रतिबल जिस पर कोई कार्यवस्तु भंजित हो जाए या टूटकर गिर जाए, ठीक है। इसके बाद सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल क्या होता था? तो वह सुरक्षापूर्ण प्रतिबल जिस पर कोई कार्यवस्तु अपना कार्य सफलतापूर्वक करती रहे। तो जब हम अंतिम भंजन प्रतिबल और क्या करेंगे, सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल का अनुपात ले लेते हैं, तो उस अनुपात को हम किस नाम से जानते हैं? सेफ्टी फैक्टर के नाम से, ठीक है। अगर हम बात करें अंतिम भंजन प्रतिबल की, ठीक है, तो अंतिम भंजन प्रतिबल को हम किससे डिनोट करते थे? एफ यू से, ठीक है, या फिर जो है कि एफ बी से, ठीक, या फिर और किससे डिनोट करते थे? एफ सी से, ठीक। तो ये क्या होता था? ये होता था भंजित बाह्य बल, ठीक है, ये होता था कितना? भंजित बाह्य बल, ठीक, अपॉन में क्या होता था? एरिया। और अगर हम बात करें कि इसकी सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल की, तो वो उसको हम किससे डिनोट करते थे? उसको डिनोट करते थे एफ डब्ल्यू से या फिर एफ एस से। ये क्या होता था? सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल, सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल, ठीक है, अपॉन ए। तो जब हम इन दोनों का रेशियो लेंगे तो हमें क्या चीज़ मिलेगा, जो हमें यहाँ पर मिलेगा, तो अगर हम बात करेंगे सेफ्टी फैक्टर की, ठीक है, सेफ, सेफ्टी फैक्टर की, तो S F is equal to कितना हो जाएगा, अंतिम मतलब भंजन, भंजित, भंजित बाह्य बल, ठीक है, भंजित बाह्य बल अपान में सुरक्षित बाह्य बल, सुरक्षित बाह्य बल, ठीक है, यही मिलेगा। या फिर अगर और इसको डिनोट करें तो ये क्या हो जाएगा, F U upon F S. F U जहाँ पर क्या है, अंतिम भंजन, भंजित प्रतिबल, और एफ एस क्या है, सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल है, ठीक है। तो ये हमारा क्या चीज़ मिल गया, सेफ्टी फैक्टर। एक चीज़ और देखिए, जो हमारा सेफ्टी फैक्टर होता है, इस सेफ्टी फैक्टर का मान एक से ज़्यादा होता है या कभी एक से कम नहीं हो सकता, ठीक। इसके बाद इस पर कुछ न्यूमेरिकल हैं, तो अगर हम बात करें न्यूमेरिकल की, तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक transmission line है, ठीक है, क्या है कि एक transmission line का स्पैन 180 मीटर तथा सैग 5 मीटर है। यदि कंडक्टर का क्रॉस सेक्शनल एरिया 100 मतलब 1.25 सेंटीमीटर स्क्वायर तथा भार 1.12 केजी पर मीटर हो तो सुरक्षा गुणक की गणना करना, यानी सेफ्टी फैक्टर की वैल्यू हमें निकालना है, ठीक है। तो देखिए जो स्पैन दिया है तो स्पैन का मतलब क्या चीज़ है, यहाँ पर एल हो गया। स्पैन का मतलब क्या है, स्पैन हमारा एल हो गया, ठीक है। इसके बाद एस है तो एस का मतलब हो गया हमारा सैग, क्रॉस सेक्शनल एरिया मतलब ए हो गया, ठीक है। और भार कितना है 1.12 केजी पर मीटर, इतना ये सब गिवन है। तो हमें क्या निकालना है, पहले जो हमें पता है टेंशन मतलब sag, sag is equal to क्या होता है, S is equal to W L square by eighty होता है, ठीक है। तो डब्ल्यू की वैल्यू कितना गिवन है, 1.12 केजी पर मीटर है, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर में चेंज कर लेंगे। तो जब हम इसको सेंटीमीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे तो कितना आ जाएगा, 1.12 into ten to ten to the power minus four, ठीक है, के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। कैसे होगा, तो तो यहाँ से हमने W की वैल्यू कितना निकाल लिया, ये हमें मिला one point one two into ten to the power minus four K G per centimetre square, ठीक है। तो इस W की वैल्यू को हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस फार्मूले में रखेंगे टी। तो अब देखिए अगर यहाँ से अगर हम टी की वैल्यू को निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, टी इज इक्वल टू हो जाएगा W L square by eight S, ठीक है। तो W की वैल्यू कितना हो जाएगा, W is equal to one point one two into ten to the power minus four, ठीक है। और L की वैल्यू कितना दिया हुआ था, 180 मीटर, तो 180 मीटर को हमने सेंटीमीटर में चेंज किया तो ये कितना हो जाएगा, वह एक सौ अस्सी गुणे दस मतलब टेन स्क्वायर, ठीक है। और एट और एस की वैल्यू कितना था, सैग पाँच मीटर दिया था, तो पाँच मीटर का मतलब कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टेन स्क्वायर, ठीक है। इसको हमने सेंटीमीटर में चेंज किया तो जो यहाँ पे टेंशन की वैल्यू आएगा वो कितना हो जाएगा, नौ सौ सात दशमलव दो के जी, ठीक। तो ये जो नौ सौ सात दशमलव दो के जी है, ये उतना उस पर जो टेंशन है उतना उस पर कार्य कर रहा है, यानी हम इसको कह सकते हैं ये क्या है, कार्यकारी तन्य बल। ये कितना आ गया, नौ सौ सात दशमलव दो के जी। अब क्या है कि आवश्यक तन्य प्रतिबल, प्रतिबल का मतलब क्या हो जाएगा, अगर आवश्यक तन्य प्रतिबल निकालेंगे उस पर कितना स्ट्रेस है तो कितना हो जाएगा, कार्यकारी तन्य बल अपॉन क्रॉस सेक्शनल एरिया। तो जो हमारा क्रॉस जो वर्किंग टेंसाइल फोर्स है, जो कार्यकारी तन्य बल है वो कितना है, नौ सौ सात दशमलव दो अभी निकाला था। और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ये गिवन है 1.25 वर्ग सेंटीमीटर, तो ये हो गया। और ये कितना हो जाएगा, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें कितना आ जाएगा, seven two five point seven K G per centimetre square, ठीक है। अब हम बात करेंगे सेफ्टी फैक्टर की। तो safety factor is equal to कितना है, F U upon F S. तो देखिए जो प्रतिबल है वो प्रतिबल हमारा कितना है, तीन हज़ार अट्ठाईस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर ये दिया था, तो तीन हज़ार अट्ठाईस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसके बाद कार्यकारी जो प्रतिबल हमने निकाला था एफ एस, ये हो गया, यानी ये एफ एस क्या है, सेफ्ट जो है हमारा, ये एफ एस क्या है, ये है हमारा जो हमने सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल निकाला था, और वो उतना ही काम कर रहा है, कितना काम कर रहा है, ये जो हमारा 7.25 मतलब सॉरी सेवेंटी टू seven hundred twenty five point seven K G per centimetre square आया है वो काम कर रहा है। क्योंकि जो हमारा transmission line पर जो सैग है उस उत, उतना उस पर टेंशन उत्पन्न हुआ और उस टेंशन के कारण से उस पर कितना प्रतिबल उत्पन्न हुआ है, तो वो चीज़ तो काम कर रहा है ना, उस पर वो जो है कि सुरक्षा पूर्वक क्या है, मतलब सेफली उस पर वर्क कर रहा है। तो ये क्या हो गया, सुरक्षित कार्यकारी तन्य, मतलब सुरक्षित कार्यकारी प्रतिबल हो गया, ठीक है। तो अगर हम बात करें सेफ्टी फैक्टर की, तो safety factor is equal to क्या है, अब उस पर जो है कि जो प्रतिबल गिवन है वो 3028 है और डिवाइड बाई जो हमारा कार्यकारी तन्य बल है उसको हमने डिवाइड कर दिया, तो जो आंसर मिलेगा वो कितना हो जाएगा, 4.172। ये यूनिटलेस होगा क्योंकि इसका भी केजी पर एम एम स्क्वायर या फिर केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर था और इसका भी केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, जो हमारा सेफ्टी फैक्टर है वो यूनिटलेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है कि इसका आंसर कितना आ जाएगा, जो सेफ्टी फैक्टर है उसका आंसर आ जाएगा कितना, 4.172, ठीक। अब इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकल फीचर्स ऑफ लाइन, इसको हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.